Next question. In the arrangement as shown in the figure, the ends P and Q of, uh, an inextensible, uh, string moves downward with uniform speed u. Pulleys A and B are fixed. Uh, mass M moves upward with a speed. Uh, ये बताना है हमें आपका जो मास है, uh, जो बीच में लटका हुआ है वो किस स्पीड से ऊपर मूव कर रहा होगा। नाउ, uh, यहाँ पे अक्सर स्टूडेंट्स, uh, ये आपका कंस्ट्रेंट मोशन का सवाल है और अक्सर स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं। एक्चुअली ये सवाल आपको जब हम एनएलएम का कंस्ट्रेंट मोशन पढ़ लेंगे तो आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, पर मैं एक बार फिर कोशिश करता हूँ समझाने की, मुश्किल नहीं है, ठीक है। सो सिनेरियो ये है कि ये आपकी दो Pulleys हैं, यहाँ पे आपका दो एंड है और ये आपकी Pulleys दोनों ऐसे fixed हैं और यहाँ पे आपने एक मास ऐसे m लटकाया हुआ है और ये मास क्योंकि ये पुली इधर u velocity से और u velocity से दोनों एंड नीचे आ रहे हैं, लेट अस से ये वाला और इन दोनों का एंगल सेम है, ठीक है। सो ये एंगल बना नहीं है ऐसा, बट ये दोनों एंगल आपका सेम है, थीटा थीटा एंगल है। सो लेट अस से ये जो मास m है आपका ये v velocity से ऊपर जा रहा है, ऑलराइट। इस केस में क्योंकि ये रस्सी जो है आपकी u velocity से नीचे आ रही है, ये वाली रस्सी अभी u velocity से नीचे आ रही है, सो ये वेलोसिटी आपकी, ये जो आपकी वेलोसिटी होएगी ये दोनों u होएगी, because आपकी स्ट्रिंग, स्ट्रिंग आपकी इनएक्सटेंसिबल है। नाउ ये जो v है, इस v का जो कंपोनेंट इस डायरेक्शन में आएगा वो कंपोनेंट होएगा आपका v cos theta. So v cos theta जो कंपोनेंट है आपका v cos theta, constraint motion है क्योंकि आपकी यहाँ पे स्ट्रिंग इनएक्सटेंसिबल है, वो आपकी वो टूटेगी नहीं, उस वजह से आपका v cos theta will be equal to u, which implies v will be equal to u divided by u का u by cos theta, ठीक है। सो ये आपकी v की वैल्यू होएगी, यानी कि option number B would be the right answer. तो इसी को समझाने के लिए अगर मैं आपको एक और अच्छा तरीका यहाँ पे अप्लाई करें, हम एक और तरीका मैं आपको सिखाता हूँ। आ, ये आपकी v velocity से ऐसे जा रहा है। अब अगर इस ट्रायंगल को देखेंगे यहाँ पे, अब हम थोड़ा सा कैलकुलस यूज़ करने वाले हैं, मुश्किल नहीं है पर बहुत ही आसान काम है। सो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये जो आपका डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस आपका ये वाली वैल्यू जो है ये फिक्स है। Let's call this x, let's call this y and let's call length of the string as L. तो यहाँ पे अगर हम पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करें तो हम ये लिख सकते हैं x square plus y square will be equal to L square. इस वाले ट्राइंगल में क्योंकि 90 डिग्री का एंगल है, इस वाले ट्राइंगल में हम पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे लगा सकते हैं। नाउ यहाँ पे अपना जो कंस्ट्रेंट है वो कंस्ट्रेंट ये है कि ये x आपका हमेशा फिक्स रहेगा। ये पार्टिकल जब ऊपर जाएगा तो आपकी y की वैल्यू चेंज होएगी, L की वैल्यू चेंज होएगी, लेकिन x आपका फिक्स रहेगा। नाउ इसको अगर हम यहाँ पकड़ के अब डिफ्रेंशिएट कर दें तो ये डिफ्रेंशिएट करने पे अपने को मिलेगा, डिफ्रेंशिएट अब हमने कर दिया। नाउ क्योंकि ये आपका x कांस्टेंट है तो इस चीज़ का डिफ्रेंशिएशन आपका ज़ीरो हो जाएगा। So this will be equal to zero plus two y Dy by dt will be equal to 2L multiplied by dl by dt. Now अगर हम dy by dt को देखेंगे तो dy by dt is nothing but v. So which implies, uh, अच्छा 2 यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, y multiplied by v will be equal to L multiplied by dl by dt, यानी कि वेलोसिटी आपकी u आ गई। इस रस्सी की इधर वेलोसिटी आपकी, uh, u है। नाउ इस केस में हम ये कह सकते हैं जो आपकी वैल्यू v है that will be equal to L divided by y multiplied by u. Now इस केस में अगर आप y by L देखेंगे तो y by L आपका cos theta है, या L by y जो बन रहा है L by y अगर देखेंगे आपका sec theta है, uh, which implies v की वैल्यू हो जाएगी u, uh, sec theta और u divided by cos theta, है ना। सो ये चीज़ें हमने एक बार कैलकुलस से और प्रूव करके देख ली, तो कंस्ट्रेंट मोशन आपका मुश्किल काम नहीं है, अ, बहुत ही आसान सी चीज़ है, बस कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। सो इस सवाल का option number B would be the correct choice.